Hello Friends, आज की जो रेसिपी है इसको आप एक बार बनाओगे तो इसका जो स्वाद है चार दिनों तक आपकी ज़ुबान से उतरेगा नहीं। तो फ्रेंड्स, तो चलिए आज की रेसिपी को बना लेते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं Dipali, स्वागत है आप सभी का Sandhya Ratan Kitchen में और एक नए रेसिपी के साथ। तो फ्रेंड्स देखिए, ये मैंने फ्रेश bhindi ले लिया है। आधा किलो मैंने bhindi लिया है, जिसको मैंने तीन से चार बार बहुत ही अच्छे तरीके से साफ पानी से धो लिया है। तो चलिए इसे हम कट कर लेते हैं। कट हमें इस प्रकार करना है, एक चाकू ले लेना है और bhindi को हम ले लेंगे। इसके जो दोनों सिरे हैं इसे पहले हम कट कर लेंगे, देखिए इस तरीके से, और हमें पीसेस में कट कर लेना है। तो देखिए इस तरह का पीस हमें निकाल लेना है bhindi के, लगभग एक इंच के टुकड़ों में हमें कट कर लेना है। तो इसी प्रकार हम सारे bhindi को कट कर लेंगे। देखिए सारे bhindi को कट कर लेना है इसी तरह से। इसके बाद हम देखिए इस तरीके से मैंने सारे bhindi को कट कर लिया है। इसको रख देते हैं साइड में। मैंने दो प्याज लिया है, बड़ा साइज का है और एक बड़ा से थोड़ा सा छोटा है। तो फ्रेंड्स मैंने इसे छील के धो लिया है, इसके जड़ें मैंने नहीं निकाला है, ताकि जब हम कद्दूकस करेंगे ना तो हमें लास्ट में जब हम कद्दूकस करते हैं तो ये अलग-अलग हो जाता है, इसलिए मैंने जड़ नहीं निकाला है ताकि हमें कद्दूकस करने में आसानी हो। तो सारे प्याज का मैंने कद्दूकस कर लिया है। तो चलिए अब हम इसका मसाला तैयार कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स एक चम्मच मैंने जीरा पाउडर लिया है और प्याज को मैंने सारा कद्दूकस कर लिया। एक चम्मच मैंने लिया है धनिया पाउडर। उसके बाद हम डाल देंगे एक चम्मच इसमें सौंफ। फ्रेंड्स मैंने सौंफ को भुना नहीं है, बस इसे दरदरा पीस लिया है मैंने। और एक चम्मच मैंने लिया है सब्जी मसाला। आप कोई भी टाइप का मसाला ले सकते हो, किचन किंग मसाला या फिर मीट मसाला या फिर पनीर मसाला, कोई भी मसाला चलेगा। तो एक चम्मच मैंने लिया है हल्दी पाउडर और एक चम्मच मैंने लिया है लाल मिर्च पाउडर, तीखा वाला है। आप इसके जगह अगर आपको लाल मिर्च पसंद ना हो तो आप इसके जगह हरी मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हो। अब हम इसमें डाल देंगे हल्का सा आमचूर पाउडर, एक चौथाई चम्मच भी आप इसे कह सकते हैं। इसके बाद हमें इसमें डाल देना है स्वाद अनुसार नमक। तो फ्रेंड्स नमक थोड़ा आप इसमें सोच समझ के डालें, क्योंकि bhindi जब पकता है उसके बाद इसकी क्वांटिटी कम हो जाती है, उसी टाइप से आप इसमें नमक का इस्तेमाल करें। तो फ्रेंड्स मैंने लिया है एक चौथाई चम्मच चीनी और इसमें डाल देंगे हम एक कटोरी, लगभग इसमें दो से तीन चम्मच सरसों का तेल होगा, वो हमें इसमें डाल देना है। सारे चीज़ों को हमें मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद आप इसे छोड़ दें लगभग पाँच मिनट तक। तो प्रॉपरली हर चीज़ को आप बहुत ही अच्छे तरीके से मसाले में मिक्स कर लें।
पैन गर्म हो चुका है, इसमें मैंने डाला है तीन से चार चम्मच सरसों का तेल। तड़के के लिए मैंने इस्तेमाल किया है एक चौथाई चम्मच जीरा, एक चौथाई चम्मच अजवाइन, जिसको मैंने हथेली में लगर लिया है। उसके बाद तो मैंने लिया है दो चुटकी हींग। सारी चीज़ चटक जाने के बाद आप इसमें सारे जो मसाले मिक्स किए हुए bhindi हैं इसको आप डाल ले। तो फ्रेंड्स, जीरा को आप हथेली में मसल ज़रूर ले ताकि जो इसका फ्लेवर है बहुत ही अच्छे तरीके से उभर के आए। तो सारे bhindi को हमें डाल देना है। इसके बाद हमें इसे चलाते हुए पकाना है। तो फ्रेंड्स, थोड़ी देर चलाने के बाद हमें इसे ओपन में ही पकाना है। गैस का फ्लेम हम मीडियम ही रखेंगे। इसके बाद चलाने के बाद हमें गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर देना है। लो फ्लेम पे आप पकाएं इसे, बहुत ही धीरे धीरे इसे पकाने में लगभग 15 से 20 मिनट तक का टाइम लगता है। बहुत ही अच्छे तरीके से ये पक जाता है। ओपन में थोड़ी देर चलाने के बाद हम इसे ढक देंगे। इसके बाद हम इसे ढक के पकाएंगे। तो फ्रेंड्स, बीच बीच में चलाना बिल्कुल ना भूलें, नहीं तो ये मसाला जो है ना नीचे से चिपक जाएगा। तो देखिए बीच में इस तरीके से आप इसे चला दें। तो आज की जो ये masala bhindi है बहुत ही अमेजिंग बनने वाली है। फ्रेंड्स, मैंने इस तरीके से आप लोगों के साथ शेयर किया है ताकि सुबह के टाइम में बहुत जल्दी रहती है, बच्चों को भी टिफ़िन देना रहता है और बच्चों के पापा भी ऑफिस जाते हैं। तो इसी टाइप से मैंने ये आप लोगों के साथ शेयर किया है ताकि आप जल्दी में भी इस टाइप की रेसिपी बहुत ही अच्छे तरीके से बना सकें, जिसका टेस्ट बहुत ही अमेजिंग लगती है और टाइम का भी बचत होता है। तो इस तरीके से आप लंच में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, रात के टाइम डिनर में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, रोटी पराठे या फिर दाल चावल के साथ भी ये रेसिपी बहुत ही अमेजिंग लगती है। तो फ्रेंड्स देखिए हमारा masala bhindi तैयार हो चुका है सर्व करने के लिए। तो चलिए इसे सर्व कर लेते हैं। फ्रेंड्स, आज की रेसिपी आप लोगों को अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। तो फ्रेंड्स, मुझे सपोर्ट करने के लिए प्लीज़ एक सब्सक्राइब और बेल आइकन ज़रूर से दबाएं, एक लाइक ज़रूर से करें। आपकी एक लाइक हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और ये हमें बहुत ही मोटिवेट करती है। तो फ्रेंड्स, लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर आपको रेसिपी अच्छी लग रही हो तो ये रेसिपी आप अपने फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर करें, एंजॉय करें अपने फैमिली और बच्चों के साथ। तो फिर मिलते हैं अगले किसी और एक नए रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय। खुश रहे, मस्त रहे, स्वस्थ रहे।